हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel power of maths academy. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम नंबर सिस्टम के अपडेटेड सवाल super tet के लिए पढ़ रहे हैं। दोस्तों यकीन मानिए, इससे बाहर सवाल आपके super tet के एग्जाम में नहीं आने वाले। तो दोस्तों बड़ा पेशेंस के साथ आप अपने कंटेंट की तैयारी करते रहिए और मैं आपको हर एक सवाल से होकर गुजार दूंगा। इतना तो कंफर्म कहता हूं कि जो भी सवाल एग्जाम में आएगा ना, वो इसी सेशन से आने वाले हैं। तो दोस्तों बिना समय बर्बाद करते हुए आज class number third number system की स्टार्ट करते हैं। और आज का पहला सवाल हमारा क्या कह रहा है, जरा ध्यान से सुनिएगा। क्या कह रहा है, किसी संख्या को 119 से भाग देने पर शेष हमारा कितना रहता है, 19 रहता है। ठीक है, यदि उसी संख्या को सत-, 17 से भाग दिया जाए तो शेष रहेगा। आप मुझे तो कैसे करोगे, मैंने आपको कल आसान ट्रिक बताई थी, आप इसको देखते ही आंसर मानना चाहिए। इसका आंसर जो होगा बच्चा वो ऑप्शन नंबर डी होगा। कैसे, मैंने बोला आपसे पूछा किया जाए क्या शेष रहेगा, तो आपको सिर्फ लेना देना किससे, शेषफल से। यानी कि शेष यहाँ कितना है आपको उन्नीस है, जो शेष यहाँ उन्नीस है ना बच्चा, इसी को हम संख्या मान लेंगे। अब भाग किससे कर रहे हैं बच्चा, आप कहोगे सत्रह से। तो अगर आप सत्रह से भाग करोगे, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह प्लस दो उन्नीस होता है, यानी कि शेषफल जो बच्चा रहेगा वो कितना रहेगा, आपको अगर दो रहेगा, यानी कि option number D is the right answer. दोस्तों इस टाइप के सवाल अब आप चुटकियों में सॉल्व करने लगे होंगे। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को तीन सौ सत्तासी से भाग देने पर शेष हमारा बचता है अड़तालीस। ठीक है, यदि उसी संख्या को तैंतालीस से भाग दिया जाए तो शेष रहेगा। बहुत ही आसान है, कुछ नहीं करना, आपको लेना देना किससे बच्चा, आपको अड़तालीस से लेना देना है। आप मुझे तो अड़तालीस लिख दिया, यानी कि यही संख्या हो गई। अब भाग किससे कर रहे हैं, आपको गए तैंतालीस से। तैंतालीस से भाग करने पर शेषफल कितना होगा, आपको गए तैंतालीस एकम तैंतालीस होता है, ज़्यादा तो जाएगा नहीं। आप मुझे तैंतालीस एकम तैंतालीस प्लस पाँच करोगे कितना होगा, आपको अड़तालीस होगा, यानी कि इसका जो शेषफल होगा बच्चा वो कितना होगा, आपको पाँच, यानी कि option number C is the right answer. बहुत ही आसान सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को इक्यानवे से भाग देने पर शेष हमारा कितना रहता है, सत्रह रहता है। ठीक है, यदि उसी संख्या को तेरह से भाग दिया जाए तो शेष कितना रहेगा, आपको अगर कुछ नहीं करना है। देखो शेष पहले कितना रहता है सत्रह, आप किससे भाग कर रहे हैं, आपको तेरह से, तेरह एकम तेरह, तेरह प्लस चार कितना होता है सत्रह, यानी कि शेष जो रहेगा बच्चा अब, यानी कि चार इज द राइट आंसर, यानी कि option B is the right answer. बहुत ही आसान सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने ये रहा, क्या कह रहा है, किसी संख्या को दो सौ अस्सी से भाग देने पर शेष हमारा कितना रहता है, एक सौ पंद्रह रहता है। ठीक है, यदि उसी संख्या को पैंतीस से भाग दिया जाए तो शेष कितना रहेगा। बहुत ही आसान सवाल है, क्या करना है, शेषफल से लेना देना, पहले की संख्याओं से लेना देना नहीं है, भूल जाओ उसको। यहाँ शेष पहले कितना बचता है आपको, एक सौ पंद्रह बचता है। अब भाग किससे देना आपको, पैंतीस से, तो पैंतीस से भाग कर दो। अब मुझे तो कितनी बार जाएगा, आपको पैंतीस दिया कितना होता है, एक सौ पाँच होता है, तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिका नौ एक दस, यानी कि एक सौ पाँच होता है। एक सौ पाँच से एक सौ पंद्रह कितना ज़्यादा, आपको दस ज़्यादा है, दस ज़्यादा इसका मतलब जो शेष रहेगा बच्चा वो कितना रहेगा, दस रहेगा, यानी कि option number B is the right answer. बहुत ही आसान सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर पाँच, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को 175 से भाग देने पर शेष हमारा 132 रहता है, ठीक है। यदि उसी संख्या को 25 से भाग दिया जाए तो शेष कितना रहेगा, यानी कि शेषफल कितना रहेगा। आप मुझे तो क्या करना, आपको अगर शेषफल पहले कितना रहता है, आपको 132 रहता है, आप भाग किससे कर रहे हो, आपको 25 से कर रहे हैं, तो 25 से भाग करने पर शेषफल जो रहेगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। देखो पच्चीस पंचे कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है, एक सौ पच्चीस प्लस सात जो होगा वो एक सौ बत्तीस होगा, यानी कि जो शेषफल रहेगा बच्चा आप कितना रहेगा, option number B is the right answer. इस टाइप के सवाल अब आप ओरली करने लगे होंगे। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छह की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर छह, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को पैंसठ से भाग देने पर शेष हमारा तैंतालीस रहता है, ठीक है। यदि उसी संख्या को तेरह से भाग दिया जाए तब शेष कितना रहेगा। आप कहोगे पहले शेष कितना था, आप कहोगे तैंतालीस था। अब तैंतालीस में अगर आप तेरह से भाग करोगे ना तो तेरह तिया कितना होता है, उनतालीस, उनतालीस प्लस चार कितना होता है, तैंतालीस होता है। यानी कि अब जो शेष पर रहेगा बच्चा वो कितना रहेगा, चार, यानी कि option number B is the right answer. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर सात, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को दो सौ छियानवे से भाग देने पर शेषफल हमारा पचहत्तर रहता है, ठीक है। यदि उसी संख्या को सैंतीस से भाग दिया जाए तब शेषफल कितना होगा। बहुत ही आसान सवाल, पहले शेषफल कितना बचता था, आपको पचहत्तर बचता था, अब हम भाग कर रहे हैं किससे, सैंतीस से। अब मुझे तो सैंतीस दूना कितना होता है, चौहत्तर होता है, चौहत्तर प्लस एक पचहत्तर, यानी कि अब जो शेषफल होगा बच्चा वो कितना रहेगा, एक, यानी कि option number A is the right answer. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर आठ, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को आठ सौ तिरानवे से भाग देने पर शेषफल हमारा एक सौ तिरानवे रहता है, ठीक है। यदि उसी संख्या को सैंतालीस से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना रहेगा। आप मुझे तो कैसे करोगे, बहुत ही आसान। पहले शेषफल कितना था, आपको एक सौ तिरानवे, अब एक सौ तिरानवे को अगर आप सैंतालीस से भाग करोगे ना तब शेषफल कितना रहेगा। आप मुझे तो कितनी बार जाएगा, आपको पाँच बार चला जाएगा, नहीं जाएगा, चार बार जाएगा। देखो चार सत्ते अट्ठाईस की आठ होता है, चार चौको सोलह, सोलह और दो कितना होता है आपको अठारह होता है, यानी कि एक सौ अट्ठासी आएगा। सैंतालीस चौको अगर आप करोगे ना बच्चा तो कितना आएगा आपको एक सौ अट्ठासी आएगा। और एक सौ अट्ठासी जो है एक सौ तिरानवे बनाने के लिए कितना जोड़ना पड़ेगा, आपको अगर पाँच जोड़ना पड़ेगा। इसका मतलब जो शेषफल होगा बच्चा वो कितना होगा, option number B is the right answer. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, किसी संख्या को पांच से भाग देने पर शेष हमारा कितना रहता है, तीन रहता है, ठीक है। यदि उसी संख्या के वर्ग को, यहां पर देखो थोड़ा अलग कर दिया गया, उसी संख्या के वर्ग को पांच से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना रहेगा। आप मुझे तो आपको क्या करना है, मैंने बोला आगे के पार्ट पर ध्यान नहीं देना है। पहले शेष कितना रहता था, तीन रहता था, यानी कि हम संख्या मान लेंगे तीन, ठीक है। अब कह रहा उसी संख्या के वर्ग को, यानी कि संख्या हमने मानी तीन, तो तीन का वर्ग कर देंगे। तीन का वर्ग कितना होता है आपको नौ होता है।
वर्ग को अगर पाँच से भाग दिया जाए, यानी कि पाँच से अगर आप भाग करोगे ना तो कितना शेषफल रहेगा आपको? पाँच एकम पाँच, पाँच प्लस चार कितना होता है? नौ होता है। यानी कि जो शेषफल होगा बच्चा आप कितना होगा? Option number D is the right answer. बहुत ही आसान सवाल होते हैं, बस यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना है। यहाँ पर कभी कभार घन भी आ जाता है, वर्ग और घन चलता रहता है। अगर घन बोले तो आप क्यूब कर देना, फिर जाके आप भाग देना, जिससे भी बोला जाए। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, दो संख्याओं को 33 से अलग अलग भाग देने पर शेष क्रमशः 21 तथा 28 प्राप्त होता है। जरा ध्यान से सुनिएगा, क्या कह रहा है कि दो संख्याओं को 33 से अलग अलग भाग देंगे ना तो शेषफल हमें पहले कितना मिलता है 21, फिर बाद में कितना मिलता है 28। ठीक है, यदि उन दोनों संख्याओं के योगफल को 33 से भाग दिया जाए तो शेष प्राप्त होगा। दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है। जैसे मैंने क्या बोला था कि आपसे पूछा जाए शेष कितना प्राप्त होगा, तो आपको लेना देना किससे, आपको शेष, शेष से लेना देना है ना। आप मुझे तो पहले शेषफल कितना था आपको 21 और बाद में कितना था आपको 28, यानी कि पहले शेषफल 21 था और बाद में कितना है 28 है। अब यहाँ देखो ध्यान से क्या कह रहा है कि योगफल को 33 से भाग दिया जाए, यानी कि हमने संख्या मान ली है, इसके अगर योगफल को अगर आप 33 से भाग दोगे तब शेषफल कितना होगा, आपसे यही तो पूछ रहा है। हो गया ना आसान। आप मुझे तो कैसे करोगे, 21 और 28 की बात करेंगे तो कितना होता है आपको उनचास होता है। उनचास में अगर आप 33 से भाग दोगे बच्चा तो 33 एकम तैंतीस, तैंतीस प्लस सोलह कितना होता है उनचास, यानी कि शेषफल जो रहेगा बच्चा वो कितना रहेगा 16, यानी कि option number D is the right answer. आपको लेना देना है सिर्फ शेष फल से। आप मुझे तो आपसे शेषफल पूछ रहा है तो शेषफल से ही लेना देना है, बस आपको इतनी बात ध्यान रखना और जीवन आपका सरल हो जाएगा। आपको यहाँ पर जो भी फंक्शन हो, चाहे योगफल हो, चाहे घन हो, चाहे स्क्वायर हो, कुछ भी दे रखा है ना, बस आपको शेषफल का वही फंक्शन इंप्लीमेंट करना है। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 10 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि भाग के एक प्रश्न में भाजक अपने भागफल का 10 गुना, ठीक है, और शेषफल का 5 गुना है, तदनुसार यदि शेषफल बच्चा हमारा कितना हो 46 हो तो भाज कितना होगा। मैंने कल बताया था कैसे निकालते हैं। आपको पता होना चाहिए कि बच्चा कि जो भाज होता है ना, भाज बोल दे या संख्या बोल दे, भाज बराबर हमारा क्या होता है, आप कहोगे भाजक इंटू भागफल प्लस का शेषफल होता है, यही तो होता है भाज बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस का हमारा क्या होता है शेषफल होता है। ये सब आपको पता होगा। आपको जब भी मैंने बोला, जब भी इस टाइप के सवाल आए ना, तो आपको एक ऐसा नंबर ढूंढना है जो इस सवाल में फिक्स दिया गया हो। आप कहोगे यदि शेषफल हमारा कितना है 46 हो, यानी कि शेषफल हमारा फिक्स दिया गया, शेषफल 46 हो तो बस 46 से ही लेना देना है बस। अब देखो ध्यान से फिर से पढ़ते सवाल को, क्या कह रहा है, भाग के एक प्रश्न में भाजक जो है अपने भागफल का 10 गुना और शेषफल का 5 गुना है। कौन? भाजक। शेषफल का 5 गुना कौन है? भाजक है। शेषफल है कितना 46, और 46 का अगर 5 गुना करोगे ना तो 5 गुना यानी कि गुणा 5 कर दोगे कितना आएगा आपको 230 होगा।
इतनी बात समझ गए। अब देखो ध्यान से, अब क्या कह रहा है, भाजक जो है वो अपने भागफल का 10 गुना है, अपने भागफल का 10 गुना है कौन, भाजक। आप मुझे तो ऐसा मैं भाजक भागफल क्या लूंगा जिसका 10 गुना करने पर 230 मिलेगा। आपको के बहुत ही आसान है, तेईस ही नंबर होगा, तेईस गुणे दस कितना होता है, 230 होता है। आपसे पूछ रहा है कि भाज कितना होगा, भाज बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल, सभी नंबर हमको मिल गए ना, बस यही करना है। प्लस का क्या करें, शेषफल करेंगे। देखो ते-, दो सौ तीस इंटू तेईस, यानी कि अगर मैं जीरो को भूल जाता हूं तो तेईस इंटू तेईस क्या होता है, तेईस का स्क्वायर, और तेईस का स्क्वायर होता कितना आपको पाँच सौ उनतीस होता है, यानी कि यहाँ जो आएगा वो कितना आएगा फाइव टू नाइन और जीरो, प्लस का कितना करना पड़ेगा छियालीस। आप मुझे तो प्लस छियालीस करने की जरूरत है नहीं, यानी कि जो भी आंसर आएगा वो 5000 से ऊपर आएगा, 5000 से ऊपर आएगा भैया ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, ना ऑप्शन बी होगा, ना ऑप्शन सी होगा, ऑप्शन नंबर डी की सही होना इसकी मजबूरी हो जाती, यानी कि option number D is the right answer. आप इसको जोड़कर देख लेना, लेकिन अगर आप ऑप्शन पर नजर रखते हो ना तो चीज़ें आपके लिए सरल हो जाती है और आपका समय भी बचता है। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 11 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने ये रहा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। क्या कह रहा है, जब किसी पूर्णांक के को 3 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 1 रहता है, ठीक है, और के प्लस वन को 5 से भाग देने पर शेषफल हमारा कितना रहता है, 0, यानी कि पूरा पूरा विभाजित हो जाता है। जब भी शेषफल 0 आता है यानी कि संख्या पूरी पूरी कट जाती है, ठीक है। निम्न में से के का एक संभव मान है, आप मुझे बताओ के का संभव मान आपको पता होना चाहिए कौन सा है इनमें से, तो आपको बेसिक से करने की जरूरत नहीं है। आप मुझे बताओ मात्र थोड़ा अगर दिमाग लगाओगे ना तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो 100% सही हो जाएगा कुछ ही देर में। कैसे, आप मुझे तो आपको चाहिए के की वैल्यू, यानी कि ऑप्शन में के की वैल्यू दी गई है, लेकिन आपसे एक यहाँ देखो लाइन पढ़ो, ये क्या लिखा, के प्लस वन को अगर आप 5 से भाग देते हो ना तो शेषफल हमारा रहता है 0। आप मुझे तो 5 से करने का नियम आपको पता है, लास्ट में या तो हमारा 0 होना चाहिए या 5, यानी कि इकाई का अंक अगर हमारा 0 है या 5 है तभी वो नंबर हमारा 5 से कटता है। अगर हमारा 5 से पूरा पूरा नंबर कट जाएगा तो शेषफल 0 रहेगा। हिंदी बात समझ गए। आपको यहाँ पर ऑप्शन के क्या दिए गए, आपको दिए गए के की वैल्यू, यहाँ पर करना क्या, के प्लस वन, यानी कि सब में अगर आप एक एक जोड़ोगे तो वो नंबर हमारा 5 से करना चाहिए। हमको अगर यही चेक कर लेना तो जीवन आपका सरल हो जाएगा। आप मुझे तो 62 में एक जोड़ोगे कितना आएगा, 63। कभी 5 से करता है, नहीं करता है ना, तो ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा। तिरसठ प्लस एक करोगे चौंसठ हो जाएगा, कभी 5 से कटेगा नहीं क्योंकि लास्ट में जीरो पाँच तो आ नहीं रहा। पैंसठ प्लस एक करोगे छाछठ हो जाएगा, यहाँ भी जीरो पाँच नहीं आ रहा। यही ऑप्शन ऐसा है कि चौंसठ प्लस एक करने पर पैंसठ, यानी कि लास्ट में 5 मिल रहा, यानी कि 5 से पूरा पूरा कट जाएगा, तभी तो शेषफल हमारा 0 आएगा। तो इस टाइप के सवाल को इसी तरीके से किए जाते हैं ताकि आपका समय बच सके। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 12 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि भाग के एक प्रश्न के लिए यह ज्ञात है कि भाज्य जो है ना बच्चा वो सैंतीस हजार छह सौ तिरानवे है, भागफल हमारा 52 है तथा शेषफल जो है ना बच्चा वो 52 से अधिक किंतु 104 से कम है, तब भाजक होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है आपको, लेकिन एक फंडामेंटल पता होना चाहिए कि बच्चा जो भाज होता है ना, भाज क्या होता है हमारा, भाज जो होगा बच्चा वो भागफल भागफल इंटू भाजक होता है, भागफल इंटू भाजक, या मैं कह लूँ भाजक इंटू भागफल प्लस का क्या होता है, शेषफल होता है, यही तो होता है। आप मुझे बताओ भाज बराबर क्या होता है, भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल होता है, इतना ही तो होता है। आपसे क्या कह रहा है कि आप मुझे बताओ अगर भाजक, अगर हमारा भाज जो है ना बच्चा वो कितना है, सैंतीस हज़ार छः सौ तिरानवे है, यानी कि सैंतीस हज़ार छः सौ तिरानवे है, ठीक है। भागफल हमारा कितना है, बावन है, भागफल हमारा यहाँ कितना है, बावन है, इंटू आपसे पूछ क्या रहा तो भाजक होगा, भाजक आपसे पूछ रहा है, प्लस का एक कंडीशन और दे रखा है कि जो शेषफल होना चाहिए बच्चा वो बावन से अधिक और 104 से कम होना चाहिए, यानी कि शेषफल जो होना चाहिए वो बावन और 104 के बीच में होना चाहिए। इतनी बात कंफर्म है। आप मुझे बताओ आप कैसे करोगे इस सवाल को? आप कहोगे अगर हम डायरेक्ट ऑप्शन रख ले, रख के चेक कर ले रहे हैं ना, ऑप्शन रख के चेक करो। देखो जैसे ऑप्शन नंबर ए रखा, आपसे पूछ रहा भाजक होगा तो ऑप्शन में भाजक ही तो दे रखे होंगे ना। आप कहोगे 722 अगर हमारा भाजक होता, यहाँ पर अगर मैं 722 कर देता तो बावन इंटू सात सौ बाईस कितना होगा? आप कहोगे ऐसे नहीं निकाल पाओगे तो 50 प्लस दो इंटू सात सौ बाईस कर दो। इतनी बात समझ गए। 50 का इनसे 722 में गुणा करोगे, यानी कि एक जीरो को पहले लिख दो, लास्ट में जीरो लिख दिया। अब पाँच का गुणा करो, पाँच दूनी दस की शून्य, पाँच दूनी दस एक ग्यारह, पाँच सत्ते पैंतीस एक छत्तीस हो जाएगा। अब दो का गुणा करोगे कितना आएगा, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो सत्ते कितना होगा, चौदह होगा। अब देखो कितना आएगा, आप कहोगे जोड़ोगे ना तो चार, फिर यहाँ भी चार होगा, चार एक कितना होगा, आप कहोगे पाँच, या छः एक कितना होगा सात, यहाँ कितना होगा तीन, यानी कि सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवालीस। और आपके सामने है कितना, सैंतीस हज़ार छः सौ तिरानवे है। आप मुझे तो यहाँ शेषफल कितना होना चाहिए, इसका मतलब आपको अगर मैं इसको घटा देता हूँ, इसमें सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवालीस को अगर मैं घटा देता हूँ तो देखो तेरह में से चार जाएगा कितना बचेगा, आपको नौ बचेगा। यहाँ है कितना, आपको आठ में से चार जाएगा चार बचेगा, पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, बाकी सब कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि शेषफल हमारा कितना बचा उनचास, यानी कि यहाँ शेषफल कितना बचा उनचास। लेकिन 722 हमारा भाजक नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि शेषफल जो कह रहा है बच्चा वो बावन से ज़्यादा और 104 से कम होना चाहिए। यहाँ शेषफल है कितना, आपको उनचास है, इसका मतलब ये भाजक हमारा नहीं हो सकता, कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो सकती। ऑप्शन नंबर ए गलत हो गया। अगर हम बात करेंगे ऑप्शन नंबर बी को, जैसे यहाँ लिख दिया 723, अगर यहाँ पर 723 लिख देता हूँ ना, थोड़ी देर के लिए मैं इसको रफ कर देता हूँ और 723 से देखते हैं क्या हमारा जो शेषफल है वो बावन और 104 से के बीच में आ रहा कि नहीं आ रहा। आप कहोगे अगर मैं यहाँ पर 723 लिख देता हूँ ना, वही कंडीशन रखता हूँ, 723 अगर मैंने लिख दिया, आप देखो गुणा करो, जीरो की जीरो रहेगा, पाँच दिया कितना होता है पंद्रह, पाँच दूनी दस, दस एक कितना होगा ग्यारह, पाँच सत्ते पैंतीस एक छत्तीस। अब इसका डबल करो, दो तिया छः, दो दूनी चार, दो सत्ते कितना होता है चौदह होता है। अगर आप इसको जोड़ोगे कितना आएगा छः पाँच चार नौ, चार एक कितना होता है पाँच, छः एक सात, यानी कि सैंतीस हज़ार पाँच सौ छियानवे आएगा। अगर मैं सैंतीस हज़ार पाँच सौ छियानवे को इसमें घटाता हूँ तो देखते हैं शेषफल हमारा क्या इसके बीच में आ रहा है। अगर आ रहा होगा तो आंसर हो जाएगा। यहाँ देखो कितना लिखा, सैंतीस हज़ार पाँच सौ छियानवे लिखा है। आप मुझे तो तेरह में से छः जाएगा कितना बचेगा आपको सात, यहाँ आठ बचेगा, अठारह में से नौ जाएगा, कितना बचेगा नौ, यहाँ पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, यानी कि आगे की कहानी खत्म हो जाएगी। यहाँ यानी कि शेषफल कितना आ रहा, आपको का शेषफल हमारा आ रहा बच्चा सत्तानवे, जो कि राइट बात है। जो शेषफल होना चाहिए बावन से ज़्यादा और 104 से कम, यानी कि इधर होना चाहिए। देखो बावन से ज़्यादा 104 के से कम, यानी कि सत्तानवे राइट आंसर हो जाएगा ना, इसके बीच में ही तो आएगा। इतनी बात समझ गए। तो इसका जो राइट आंसर होगा बच्चा क्या होगा, option number B is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, आप ऑप्शन से लगाओगे ना तो जीवन आपका सरल हो जाएगा और ये कैलकुलेशन जो है ना वो फटाफट होने लगेंगी। इतनी बात समझ गए। इस टाइप के सवाल को लगाने का दूसरा भी तरीका है, वो दूसरा तरीका क्या है मैं आपको सिखा दे रहा हूँ। थोड़ी देर के लिए आप मुझे बताओ, आपसे कह क्या रहा है कि भागफल जो है बच्चा वो कितना है, बावन है, और हमारा क्या दे रखा है, भाज कितना दे रखा है, सैंतीस हज़ार छः सौ तिरानवे दे रखा है। आपसे पूछ रहा है कि भाजक कितना होगा। इतनी बात समझ गए। हमें दिए क्या तरह आप कहोगे सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार छः सौ तिरानवे दे रखा है। इतनी बात समझ गए। आपको चाहिए भागफल, मैं कह रहा हूँ भागफल यहाँ कितना है, बावन है। अगर आप इसमें बावन से भाग दे दोगे तो देखो कितनी बार जा रहा है। एक्चुअली यहाँ बावन हमारा क्या है, भागफल है। हमारे यहाँ पर जो भी आएगा ना, यहाँ पर यहाँ क्या होगा, भाजक हो जाएगा, क्योंकि रिवर्स होते हैं ना, अपोजिट होते हैं, भाजक इंटू भागफल, समझ रहे हो ना। तो आप बावन से अगर आप भाग दोगे कितनी बार जाएगा, आप कहोगे सात पना पैंतीस, सात दूनी चौदह, हाँ सात बार पहले चला जाएगा, ठीक है। सात दूनी चौदह की चार, सात पना पैंतीस एक कितना हो जाएगा, छत्तीस। छः में से चार जाएगा दो, सात में छः का एक, कितना, आप देखो कितनी बार जाएगा, आप कहोगे दो बार चला जाएगा, ठीक है दो बार जाएगा। दो दूनी कितना होता है चार, दो पंचे दस, इतनी बात समझ गए। नौ में से चार जाएगा पाँच, यहाँ दो ही रहेगा, यहाँ कितना कैरी लोगे तीन। अब देखो कितनी बार जाएगा, आप कहोगे अगर मैं बात करता हूँ चार बार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, ठीक है। पाँच बार चला जाएगा, नहीं जाएगा, चार बार जाएगा। देखो चार बार जाने पर चार दूनी कितना हुआ आठ, चार पंचे बीस, तेरह में से आठ जाएगा कितना बचेगा, आप कहोगे आठ पाँच तेरह होता पाँच बचेगा, यहाँ कितना बचा चार, यानी कि अब देखो शेषफल कितना आ रहा पैंतालीस, लेकिन शेषफल होना कितना चाहिए आपको, बावन से अधिक होना चाहिए और एक सौ चार से कम होना चाहिए। इतनी बात समझ गए। अब मुझे तो शेषफल अगर हमको ज़्यादा चाहिए ना तो हमको ये जो भाजक यानी कि भागफल जो निकल कर आया वो कम लेना पड़ेगा। यहाँ चार बार ना लेकर अगर आप तीन बार ही पढ़ोगे ना तो आप मुझे बताओ भाग जो शेषफल होगा वो ज़्यादा बचेगा। देखो ध्यान से, अगर यहाँ चार बार ना पढ़ के मैं तीन बार ही पढ़ता तो शेषफल देखो हमारा कितना आता। आप कहोगे इसको मैं रफ कर देता हूँ, तीन बार पढ़ोगे तीन दूनी कितना होता छः, तीन पचे पंद्रह हुआ, तेरह में से छः जाएगा आप कितना बचेगा, आप कहोगे सात बचेगा। यहाँ देखो चार बचेगा ना, चौदह में से पाँच जाएगा कितना बचेगा नौ। अब जाके यहाँ पर शेषफल जो आएगा बच्चा वो कितना आएगा, आप कहोगे सत्तानवे आएगा। कहने का मतलब ये हुआ अगर हमारा भाजक हमारा सात सौ तेईस होगा तब जाके जो शेषफल होगा वो बावन से अधिक और एक सौ चार से कम होगा। तो इसका मतलब option number B is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, आप किसी भी तरीके से लगा सकते हो। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर तेरह बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का गुणनफल पंद्रह सौ पचहत्तर है और उनका भागफल कितना है, नौ बटे सात है, तो संख्याओं का योगफल होगा। बहुत ही आसान सवाल है। आप मान लो थोड़ी देर के लिए दो संख्या क्या है, एक्स और वाई है, ठीक है। इनका जो गुणनफल है बच्चा वो कितना है, आपको हो गए पंद्रह सौ पचहत्तर है, ठीक है। अब इनका भागफल कितना आपको हो गया एक्स अपॉन वाई, यदि मैं मानता हूं कि एक्स बड़ा है वाई से, ठीक है, एक्स अपॉन वाई जो होगा बच्चा वो कितना दे रखा आपको नौ बटे सात दे रखा। आपसे पूछ रहा है कि संख्याओं का योगफल क्या होगा, यानी कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। अब यहाँ से क्या निकाल सकते हो, आपको यहाँ से मैं एक चीज़ निकाल सकता हूँ, कैसे, आपको एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूँ। यहाँ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, वाई को अगर आप इधर भेजोगे तो नौ वाई बटे कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। हिंदी बात समझ गए, आपने एक काम की चीज़ यहाँ से निकाल ली, कंफर्म। अब आप मुझे बताओ दो संख्या का गुणनफल कितना है, पंद्रह सौ पचहत्तर। यहाँ देखो मैं x की वैल्यू रख सकता हूँ ना, x की वैल्यू अगर आप रखोगे नौ वाई बटे सेवन तो कोई दिक्कत तो होने वाली नहीं। आप मुझे तो यहाँ रखो x की वैल्यू कितनी है, नौ वाई बटे सात इंटू कितना वाई बराबर कितना है, पंद्रह सौ पचहत्तर है, ठीक है। नौ से काटो, देखो नौ एकम कितना हो जाएगा नौ, कितना बचेगा छः, सड़सठ हो जाएगा, नौ सत्ते तिरसठ, फिर कितना बचेगा आपको चार पैंतालीस, नौ अपना पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो बाई इंटू बाई क्या बनाएगा आपको, बाई स्क्वायर बनाएगा, यानी कि बाई स्क्वायर यहाँ देखो बटे सात है, इधर आएगा तो गुणा में हो जाएगा, एक सौ पचहत्तर इंटू सात हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। आप मुझे बताओ ये देखो सात का एक पेयर और होना चाहिए क्योंकि यहाँ स्क्वायर है ना, तो आप मुझे बताओ सात से काटो, सात से कट जाएगा आपको सात एकम सात, मतलब कि सात दूनी चौदह होता ना। आप मुझे तो कितनी बार जाएगा, आप कहोगे गुणा करेंगे सात दूनी चौदह, तीन सत्रह, सात पुना पैंतीस, यानी कि पच्चीस सत्ते कितना होता है, एक सौ पच्चीस, एक सौ पचहत्तर होता है इंटू सात। आप मुझे तो यहाँ से बाई की वैल्यू क्या निकल कर आएगी, आप कहोगे दो बार सात है तो एक बार सात निकल कर आएगा, ठीक है, और पच्चीस मतलब पाँच का स्क्वायर यानी कि एक बार पाँच निकल कर आएगा, यानी कि बच्चा यहाँ बाई की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी आपको सात पुना पैंतीस, यानी कि बाई की जो वैल्यू आएगी बच्चा वो कितनी आएगी आपको पैंतीस आएगी, ठीक है। अब बाई की वैल्यू अगर आप पैंतीस रखोगे यहाँ पर तो नौ इंटू पैंतीस अपॉन कितना है सात, सात पना कितना होता है पैंतीस, नौ पना कितना होता है पैंतालीस, यानी कि यहाँ पर बच्चा क्या निकल कर आया आपको एक्स की वैल्यू निकल कर आई पैंतालीस और वाई की वैल्यू निकल कर आई पैंतीस। इतनी बात समझ गए। आपको चाहिए कि एक्स प्लस वाई यानी कि पैंतीस प्लस पैंतालीस करोगे कितना हो जाएगा आपको अस्सी हो जाएगा, यानी कि option number C is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, एन एक पूर्ण संख्या है, ठीक है, उसे जब चार से विभाजित किया जाता है तो शेषफल कितना आता है आपको, तीन आता है। तदनुसार टू एन को चार से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। मैंने बोला क्या लेना देना है, शेषफल से लेना देना। पहले शेषफल कितना आता था आपको तीन, इसी की संख्या मान लेते हैं, यानी कि एन बराबर कितना हो जाएगा तीन। अब कह रहा है कि तदनुसार टू एन को यानी कि एन का डबल को, आप मुझे तो तीन का डबल करोगे कितना आएगा आपको, तीन दूनी छह होता है। इस छह को अगर आप चार से विभाजित करोगे ना बच्चा, तो पूछ रहा है कि शेषफल कितना होगा। बहुत ही आसान सवाल हो गया ना। अब मुझे तो चार से भाग करो, चार एकम चार, बचेगा कितना दो, चार दो छह होता ना, यानी कि आप शेषफल जो आएगा बच्चा वो कितना आएगा दो, यानी कि option number B is the right answer. बहुत ही आसान सवाल होते हैं, बस कुछ समझने का हेरफेर होता है। मैंने बोला सिर्फ शेषफल से लेना देना है, बाकी आप इस सवाल को आसानी से कर सकते हो। इतनी बात समझ गए तो I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर 16, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है जरा ध्यान से सुनिएगा कि एक संख्या को 555 तथा 445 के योग से विभाजित करने पर भागफल उनके अंतर के दोगुने के बराबर आता है और शेषफल 30 आता है, तदनुसार संख्या क्या होगी। बहुत ही आसान सवाल है, देखना ध्यान से समझेंगे और कितनी आसानी से सवाल लग जाएगा। आपको पता है बच्चा कि संख्या जो होती है ना, संख्या बराबर क्या होती है, आपको के भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल होता है। इतना ही तो आपको पता है, इससे ज़्यादा तो आपको पता नहीं है, ठीक है। जितना पता है बस उसी से हमारा आंसर आना चाहिए। अब देखो आपसे कह क्या रहा, आप मुझे तो एक चीज़ यहाँ पर समझने वाली ये है, अभी मैं समझा दूंगा कि एक संख्या को 555 तथा 445 के योग से विभाजित किया जाए, यानी कि 555 और 445 का योग कितना होता है, आपको जोड़ेंगे तो इसको कितना आएगा, आपको हजार आएगा। इसके योग यानी कि हजार से विभाजित किया जाए। अब हजार से विभाजित करने का मतलब यहाँ पर हजार है क्या, आपको अगर हजार से विभाजित यानी कि हजार हमारा क्या हो जाएगा, फिर भाजक हो जाएगा। इतनी बात समझ गए। अब देखो ध्यान से, और क्या कह रहा, करने पर भागफल जो है ना उनके अंतर के दोगुने के बराबर आता। देखो अंतर आप मुझे तो 555 में अगर पाँच, चार सौ पैंतालीस घटाओगे कितना आएगा, आपको अगर 5 में से 5 जाएगा 0, 5 में से 4 जाएगा 1, 5 में से 4 जाएगा 1, यानी कि 110 हमारा अंतर आएगा। लेकिन भागफल जो है ना बच्चा उनके अंतर के दोगुने के बराबर आता है। 110 का दोगुना कितना होगा, आपको 220 होगा, यानी कि भागफल यहाँ क्या हो जाएगा, 220 हो जाएगा। अब देखो ध्यान से क्या कह रहा है, और शेषफल कितना है आपको 30 है। आप मुझे तो आपसे पूछ क्या रहा संख्या, बस इसका गुणा करना, वही तो हमारा आंसर हो जाएगा। आप कहोगे दो सौ बीस इंटू हज़ार करोगे तो 220 में 3 जीरो चपक जाएंगे, ठीक है। 3 जीरो चिपकने के बाद में आप क्या जोड़ना 30। अब मुझे यह कहाँ दिख रहा, आपको इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यानी कि दो लाख बीस हजार दे रखा। दो लाख बीस हजार में अगर आप 30 जोड़ोगे तो दो लाख बीस हजार तीस आपके सामने ऑप्शन नंबर ए में ही दे रखा ना। बाकी, बाकी सब में क्या दे रखा है, यहाँ देखो बाईस हजार तीस दे रखा, खत्म हो जाएगा। यहाँ बहुत ही छोटे छोटे नंबर दे रहे हैं, ये तो होंगे ही नहीं। इसका मतलब option number A is the right answer. बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, अगर आप इस सवाल को ध्यान से करोगे ना तभी ये सवाल हो पाएगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 16 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, एक संख्या x को दो सौ नवासी से भाग मतलब कि विभाजित करने पर 18 शेष बचता है, उसी संख्या को 17 से विभाजित करने पर 22 शेष बचता है, तो 22 का मान क्या होगा। दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है, क्या करना इसमें देखो इन्होंने एक्स वाई इंक्लूड कर दिया, लेकिन एक्स वाई को भूल जाए तो सवाल तो वही है जो मैंने समझाया था, कुछ ही सेकंड में उड़ाओगे। क्या कह रहा है कि शेष बचता है यानी कि शेषफल से लेना देना, पहला शेषफल कितना है आपको गया 18, आप संख्या किससे भाग कर रहे हो 17 से। आप मुझे तो पहले संख्या कितनी थी यानी कि शेष कितना था 18, इसी को संख्या मान लेंगे, और 17 से अगर आप विभाजित करोगे ना तो कितना शेषफल बचेगा आपको 17 एकम 17 यानी कि एक शेषफल बचेगा। इसी को इन्होंने बोल दिया बाई।
समझ रहे हो, कुछ खास तो किया नहीं, बस सवाल में थोड़ा बहुत एक्स वाई डाल दिया गया जिससे आपको कठिन लगे। आप मुझे तो इसका शेषफल कितना रहेगा, आपको एक, यानी कि वाई का जो मान होगा बच्चा वो कितना हो जाएगा, आपको option number D is the right answer. बहुत ही आसान सवाल है, I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि ए 228 को विभाजित करता है और 18 शेष बचता है, ठीक है। बताना ये है कि ए का दो अंकों का सबसे बड़ा मान है। दोस्तों क्या कह रहा सवाल, कह रहा है कि अगर नंबर हमारा 228 दे रखा है, यदि ए जो है इसको विभाजित करता है तो शेषफल हमारा कितना मिलता है 18। आपको बताना ये है कि ए जो है दो अंकों का सबसे बड़ा मान कौन सा होगा। आप मुझे तो आपके सामने ऑप्शन दे रखे ना, कैसे चेक करेंगे। बड़ा मान पूछ रहा तो सबसे पहले बड़ा नंबर चेक करेंगे, कौन बड़ा नंबर है, आपको सत्तर। अगर मैं एक ही जगह पर सत्तर रख देता हूं, फिर अगर मैं भाग करता हूं ना, तो आप मुझे तो देखो कि आपको शेषफल अठारह मिल रहा है, अगर मिल रहा है तो कहानी बन जाएगी ना। आप अगर ध्यान से देखो कितनी बार जाएगा, अगर मैं कहता हूँ देखो तीन बार चला जाएगा ना, सत्तर तिया कितना होता है आपको दो सौ दस होता है, सत्तर तिया कितना होता है दो सौ दस होता है। अब मुझे तो दो सौ अट्ठाईस और दो सौ दस का जो अंतर है वो अच्छा कितना है आपको अठारह है, बिल्कुल सही बात मिल गया ना। इसका मतलब ए का दो अंकों का सबसे बड़ा मान कौन सा होगा, आपको option number A is the right answer. अगर शेषफल अठारह नहीं मिलता तो फिर मैं सत्तर के बाद में पैंतीस चेक करता। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर 19, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, विभाजन के एक प्रश्न में विभाजक यानी कि भाजक, ठीक है, भागफल का 12 गुना तथा शेषफल का 5 गुना है, तदनुसार यदि उसमें शेषफल 36 हो तो भाज कितना होगा। मैंने बताया क्या, आप मुझे तो आपसे पूछ रहा है कि भाज यानी कि भाज बराबर जो बच्चा होता है वो क्या होता है, आपको भाजक इंटू भागफल, भाजक इंटू भागफल प्लस का क्या होता है आपको शेषफल होता है। इतनी बात समझ गए, प्लस का शेषफल होता है। कंफर्म। मैंने बोला जब भी इस टाइप के सवाल आते हैं तो आपको देखना होता है कि फिक्स वैल्यू हमारी क्या दी गई है। आपको कि यदि उसमें शेषफल जो है बच्चा वो कितना है छत्तीस, छत्तीस यानी कि फिक्स वैल्यू है। आप मुझे तो शेषफल जो है बच्चा वो कितना है छत्तीस, आप छत्तीस से लेना देना है बस आंसर हो जाएगा। कह रहा है कि विभाजक यानी कि भाजक जो है वो भागफल का बारह गुना तथा शेषफल का पाँच गुना, यानी कि कौन भाजक, भाजक जो है बच्चा वो शेषफल का पाँच गुना है। आप मुझे तो छत्तीस का अगर आप पाँच गुना करोगे कितना आएगा आपको एक सौ अस्सी आएगा, ठीक है, पाँच छक्का तीस, पाँच तिया पंद्रह और तीन अठारह, एक सौ अस्सी हो गया। आप कह रहे हैं भाजक जो है वो भागफल का बारह गुना, यानी कि भागफल का कितने गुना है, बारह गुना है। अब मुझे तो भागफल यहाँ होना कितना चाहिए नहीं पता, तो एक सौ अस्सी में बारह का भाग कर दो तो कितना आएगा आपको पंद्रह आएगा, यानी कि यहाँ पर भागफल कितना होना चाहिए पंद्रह होना चाहिए। आपसे पूछ रहा है भाज कितना होगा तो बच्चा कर लोगे ना, एक सौ अस्सी गुणे पंद्रह करोगे प्लस का कितना करोगे छत्तीस करोगे। देखो करो जीरो की जीरो रहेगा, पंद्रह अट्ठे कितना होता है एक सौ बीस, बारह हासिल होगा, पंद्रह एकम पंद्रह और बारह कितना होता है सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस सौ प्लस छत्तीस करोगे बच्चा कितना आएगा सत्ताईस सौ छत्तीस, यानी कि option number C is the right answer. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर बीस, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, जब एन को छह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल बच्चा कितना आता है चार आता है, ठीक है। तदनुसार जब टू एन को छह से विभाजित किया जाए तब शेषफल कितना आएगा। मैंने बोला शेषफल से लेना देना, पहले शेषफल कितना आता था चार, यानी कि यही संख्या हमारी चार हो गई एन की वैल्यू। आप कह रहा है टू एन यानी कि चार का डबल कितना हो जाएगा आपको आठ। आप कह रहा है छः से विभाजित किया जाए तब शेषफल कितना आएगा आपको, छः से छः कम छः होता है ना, छः प्लस दो कितना होता है आठ, यानी कि अब शेषफल बच्चा कितना आएगा आपको ऑप्शन नंबर ए यानी कि दो is the right answer. I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर बीस बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है कि दो संख्याएं ग्यारह हजार दो सौ चौरासी तथा छिहत्तर सौ पचपन जब तीन अंकों वाली एक संख्या से विभाजित की जाती हैं तो एक समान शेषफल छोड़ती हैं, ठीक है। तदनुसार उस तीन अंकों वाली संख्या के अंकों का योगफल कितना है। आप मुझे बताओ, आपसे पूछ रहा कि अंकों का योगफल कितना है, आप कैसे करोगे। आप मुझे तो जब भी एक चीज ध्यान रखना, जब भी एक समान शेषफल छोड़ती है ना तो कुछ नहीं करना, आपके सामने जो भी संख्या दी गई ना उनका अंतर निकाल लीजिए। आप मुझे बताओ ग्यारह हजार दो सौ चौरासी लिखा है और छिहत्तर सौ पचपन को अगर आप घटाओगे ना तो आप मुझे बताओ कितना बचेगा आपको, चौदह में से पाँच जाएगा नौ, यहाँ देखो कितना बचा आपको, सात में से पाँच जाएगा दो, यहाँ ग्यारह में, यहाँ देखो बारह बचेगा ना, क्योंकि सात का क्लियरिटी यहाँ हो गई। अब आप यहाँ से करी लोगे बारह में तो छः जाएगा कितना बचेगा छः बचेगा। अब यहाँ दस में तो सात जाएगा कितना बचेगा तीन बचेगा, यानी कि आपके सामने जो अंतर आया बच्चा वो कितना आया थ्री सिक्स टू नाइन। अब यहाँ से आपको एक काम करना ये है कि आपसे जितने अंकों की बोली जाए ना, यहाँ कितना बोला, जब तीन अंकों वाली एक संख्या एक संख्या से विभाजित की जाती है, यानी कि आप इसको ऐसे फैक्टर करना कि एक नंबर जो है वो हमारा तीन अंकों का मिले ही मिले। इतनी बात समझ गए आप। मुझे तो छत्तीस सौ उनतीस जो है ना बच्चा वो कितना है, आप कहोगे उन्नीस इंटू एक सौ इक्यानवे है, उन्नीस इंटू एक सौ इक्यानवे है। आप कहोगे इतनी फास्ट कैसे पता चल गया बच्चा। एक चीज ध्यान रखना, आप मुझे बताओ उन्नीस का जो स्क्वायर होता है बच्चा वो कितना होता है, आप कहोगे तीन सौ इकसठ होता है। यहाँ देखो है कितना, आप कहोगे तीन सौ इकसठ प्लस का उन्नीस, समझ रहे हो ना। यहाँ जो नंबर लिखा है बच्चा वो कितना लिखा है, आप कहोगे छत्तीस सौ दस प्लस का उन्नीस लिखा है, समझ रहे हो ना। छत्तीस सौ दस प्लस उन्नीस जो होगा वो छत्तीस सौ उनतीस होगा। सेम कंडीशन में मैं लिख सकता हूँ ना, ये क्या है उन्नीस इंटू एक सौ इक्यानवे है, क्योंकि मुझे पता है कि उन्नीस का स्क्वायर लिखा है तीन सौ इकसठ, ठीक है। इतनी बात समझ गए। यहाँ देखो तीन सौ इकसठ है क्या, आप कहोगे थोड़ी देर के लिए समझेंगे। ये देखो उन्नीस का स्क्वायर है, उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ इंटू कितना है, आप कहोगे दस है।
और प्लस का कितना है आपको उन्नीस है। आप देखो उन्नीस अगर एक कॉमन लोगे, उन्नीस अगर कॉमन लो लोगे तो आप मुझे तो उन्नीस इंटू दस कितना बनाएगा आपको एक सौ नब्बे बनाएगा, और यहाँ प्लस का वन बचे, यहाँ प्लस का वन बचेगा। आप मुझे तो एक सौ नब्बे प्लस एक कितना हो जाएगा आपको एक सौ इक्यानवे हो जाएगा। एक सौ इक्यानवे इंटू उन्नीस, यही तो मैंने लिख लिया ना डायरेक्ट। हमेशा ध्यान रखना जब भी इस टाइप का नंबर दिखे ना तो आपको देखना ये किस नंबर के स्क्वायर के पास में है, फिर तोड़ने की कोशिश करना आपका आसानी से ये सरल हो जाएगा। इतनी बात समझ गए। अब ये कह रहा है कि तदनुसार उस तीन अंकों वाली संख्या के अंकों का योगफल कितना है। अब मुझे तो तीन अंकों की संख्या का, तीन अंकों की संख्या है कितनी, आपको एक सौ इक्यानवे है, ठीक है। एक सौ इक्यानवे अगर दो अंकों की पूछा जाता तो उन्नीस होता, इतनी बात समझ गए। अब इसके अंकों का योगफल यानी नौ एक दस, दस एक कितना होता है ग्यारह, ग्यारह कहाँ दे रखा, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा। बहुत ही आसान सवाल है, बस ध्यान से समझोगे ना तो कैलकुलेशन आपकी सरल हो जाएगी। इस, इस सवाल में अगर आप फंसोगे ना तो सिर्फ आप कैलकुलेशन की वजह से फंसोगे। हमेशा ध्यान रखना, आप कभी भी फैक्टर करो ना तो देख लो सबसे पहले किस नंबर के स्क्वायर के पास में है लगभग, तब आप फैक्टर करोगे जीवन आपका सरल हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 21 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर 22, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, विभाजन के एक प्रश्न में विभाजक भागफल का तीन गुना तथा शेषफल का छह गुना है, तदनुसार यदि शेषफल हमारा दो है तो उसमें भाज कितना होगा। मैंने बोला भाज बराबर क्या होता है बच्चा, आप कहोगे भाज बराबर जो होता है बहुत ही आसान होता है। भाज बराबर क्या होता है, भाजक इंटू भागफल, भाजक इंटू भागफल प्लस का क्या होता है आपको शेषफल होता है, ठीक है। इतनी कहानी तो आपको पता है। अब मैंने बोला जब भी इस टाइप के सवाल करने हैं ना तो जो एब्सोल्यूट नंबर दिया जाए ना बस उसको ही पकड़ना है। यहाँ एब्सोल्यूट नंबर है कि आपको शेषफल हमारा कितना है, दो है, यानी कि शेषफल को पकड़ेंगे दो, ठीक है। आप देखो क्या कह रहा, विभाजक यानी भाजक, भाजक जो है बच्चा भागफल का तीन गुना और भाजक जो है शेषफल का छह गुना है, यानी कि शेषफल है कितना दो, दो का छह गुना कितना होता है आपको बारह होता है, ठीक है। आप देखो विभाजक जो है बच्चा वो भागफल का तीन गुना है, यानी कि भागफल का तीन गुना कितना है आपको बारह। किस नंबर का तीन गुना बारह होता है आपको चार तिया बारह होता है, यानी कि भागफल कितना है चार है। आपसे पूछ रहा है कि भाज कितना होगा बच्चा, आप मुझे तो बारह इंटू चार प्लस दो करोगे, यही तो हमारा भाज होगा। बारह चौको अड़तालीस, अड़तालीस प्लस दो करोगे कितना आएगा पचास, यानी कि option number A is the right answer. I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर बाईस बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेईस आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, उनचास की पावर पंद्रह माइनस वन किस संख्या से पूर्णतः विभाजित है। दोस्तों देखते ही आंसर मारना चाहिए, option number D is the right answer. कैसे, आप मुझे तो आपके सामने नंबर क्या लिखा, आप लिखा है उनचास की पावर पंद्रह माइनस का वन लिखा है। आप मुझे तो बच्चा अगर आप ऑप्शन नंबर डी यानी कि आठ को चेक करते, थोड़ी देर के लिए लिख के दे रहा हूँ, यहाँ माइनस वन नहीं है। आप मुझे तो अगर आप आठ से भाग करते ना तो शेषफल कितना मिलता, आपको आठ छंग अड़तालीस होता है, यानी कि शेषफल यहाँ मिलेगा एक की पावर पंद्रह। अब एक की पावर पंद्रह होता कितना आपको एक ही होता है, यानी कि खाली उनचास की पावर पंद्रह होता बच्चा तो शेषफल हमको मिलता कितना, वन मिलता है। और यहाँ पर माइनस वन और एक्स्ट्रा है, यानी कि वन माइनस वन कितना हो जाएगा आपको जीरो हो जाएगा। जब भी शेषफल हमारा जीरो होता है बच्चा तो वो संख्या हमारी पूर्णतः विभाजित हो जाती है। बहुत ही आसान सवाल है, option number D is the right answer. इस सवाल में कोई भी कॉन्सेप्ट लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ लॉजिकल से ही इसको सवाल सॉल्व किया जा सकता है। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने ये रहा, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, यदि यम तथा यन धनात्मक पूर्णांक हो और यम माइनस एन एक सम संख्या हो तो m square minus n square हमेशा किसके द्वारा विभाज्य होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। आपसे कह क्या रहा है कि यम और एन क्या है, धनात्मक पूर्णांक यानी कि पॉजिटिव इंटीजर नंबर है, ठीक है। और कह रहा है कि यम माइनस एन कैसी संख्या है, एक सम संख्या है। आप मुझे बताओ यम माइनस एन जो है ना बच्चा, वो कैसी संख्या है, यानी कि सम संख्या है। और सम संख्या का स्ट्रक्चर क्या होता है, हमेशा ध्यान रखना, सम संख्या की बात करेंगे ना तो इसका जो स्ट्रक्चर होता है बच्चा वो किस फॉर्म में होता है, यानी कि टू पी फॉर्म में होता है। यहाँ पर एन ले नहीं सकते क्योंकि एन हमने पहले इंक्लूड कर दिया, तो एन की जगह मैं कुछ और लिख देता हूं। यहाँ पी है क्या, आपको नेचुरल नंबर है, इतनी बात समझ गए। तो सम संख्या का जो प्रारूप होता है वो कैसा होता है, टू पी होता है, यानी कि एम माइनस एन क्या है, एक सम संख्या, यानी कि ये कैसा स्ट्रक्चर है, टू पी टाइप का स्ट्रक्चर है, ठीक है। आपको बताना ये कि m square minus n square हमेशा हमेशा जो है ना किसके द्वारा विभाज्य होगा। आप मुझे बताओ, यदि दो धनात्मक पूर्णांक संख्याओं का अंतर अगर हमारा सम संख्या है तो बच्चा हमेशा एक चीज ध्यान रखना, आप मुझे तो इनका अगर आप योग करोगे ना तो ये हंड्रेड परसेंट ये भी हमारा क्या होगा, सम संख्या हो गई, यानी कि इसका स्ट्रक्चर मान ले रहे हैं टू क्यू टाइप का। यहाँ क्यू हमारा क्या है, नेचुरल नंबर है। इतनी बात समझ गए। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, जब अगर दो धनात्मक पूर्णांक संख्याओं का अंतर हमारा अगर सम संख्या आता है ना तो इनका योग जो होता है बच्चा वो हंड्रेड परसेंट हमारा कैसा होता है, सम संख्या होता है। इतनी बात समझ गए। आप मुझे तो आपसे पूछ क्या रहा है, m square minus n square हमेशा किसके द्वारा विभाज्य होगा। आप मुझे तो m square minus n square बच्चा है क्या, आपको अगर a square minus b square type का लग रहा है ना, इसका मतलब इसको मैं लिख सकता हूं एक बार जोड़ना है और एक बार घटाना है, यानी कि यम प्लस एन कोष्टक में यम माइनस एन। आप मुझे तो यम प्लस एन की वैल्यू है क्या, आपको ये सम संख्या यानी कि टू क्यू के बराबर है। यम माइनस एन है क्या, आपको टू पी के बराबर है, ये भी एक सम संख्या है। आप मुझे तो two q into two p क्या हो जाएगा, आपको दो इंटू दो कितना होता है फोर, यानी कि फोर पी क्यू इसका जो आंसर होगा वो कितना होगा, फोर पी क्यू, यानी कि ऐसा नंबर जो चार का मल्टीपल हमेशा होगा। यहाँ पी और क्यू की वैल्यू कुछ भी हो सकती है लेकिन चार थोड़े ना बदलने वाला, यानी कि ऐसा नंबर जो चार का मल्टीपल होगा। इसका मतलब मैं कह सकता हूं जब चार का मल्टीपल हमेशा होगा तो हमेशा किसके द्वारा विभाज्य होगा, आप कहोगे बच्चा चार के द्वारा, यानी कि option number A is the right answer. ये आपके सामने रिजल्ट आ गया फोर पी क्यू, यानी कि फोर का मल्टीपल हमेशा होगा, तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि ये हमेशा जो होगा बच्चा वो चार से विभाज्य होगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर चौबीस बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की। तो दोस्तों ये रहा क्वेश्चन नंबर पच्चीस, बहुत ही आसान सवाल है। क्या कह रहा है, यदि एक तीन अंकों वाली पूर्णांक के अंतिम दो अंकों से बनी संख्या छह का पूर्णांकीय गुणज हो तो मूल पूर्णांक सदैव निम्न में से किसके द्वारा विभाज्य होगा? बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, एग्जाम में आएगा तो अब आप फंस सकते हो इस सवाल में, अगर आप अपने मन से करोगे तो। आप मुझे तो कैसे करना है, यदि एक तीन अंकों वाले पूर्णांक के अंतिम दो अंकों से बनी संख्या, आप मुझे तो तीन अंकों की संख्या का प्रारूप पता है आपको क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है? आपको अगर हमेशा अगर मैं तीन डिजिट के नंबर्स को लिखना चाहूंगा ना, तो इसका जो स्ट्रक्चर होता है बच्चा, इसको कॉपी में नोट करना, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, आपको हंड्रेड एक्स प्लस का टेन वाई और प्लस का जेड, यानी कि यहाँ पर एक्स वाई जेड क्या है आपको नेचुरल नंबर कहाँ से कहाँ तक, एक से लेके नौ तक, इतनी बात समझ गए ना आप। मुझे बताओ तीन अंकों के डिजिट का जो स्ट्रक्चर होता है बच्चा वो hundred x plus ten y plus z होता है, इसको कॉपी में नोट करना। दो अंकों का स्ट्रक्चर क्या होता है, मैंने आपको कल बताया था टेन एक्स प्लस वाई इस फॉर्म में होता है, यानी कि दो अंकों का नंबर अगर लिखना है तो आपको ये फॉर्म से होकर गुजरना पड़ेगा, और तीन अंकों का नंबर लिखना है तो आपको इस फॉर्म से होकर गुजरना पड़ेगा। कह रहा है तीन अंकों वाले पूर्णांक के अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक कौन डिपेंडेंट करता है आपको अगर टेन वाई प्लस जेड इसमें डिपेंडेंट करता है, यहाँ पर अंतिम अंक कौन डिपेंड करेगा आपको वाई। इतनी बात समझ गए आप। मुझे अंतिम दो अंक जो है ना बच्चा वो क्या है, संख्या छः का पूर्णांकीय गुणज हो, यानी कि टेन वाई प्लस जेड जो है ना वो छः का मल्टीपल होना चाहिए, तभी तो छः का पूर्णांकीय गुणज है। यानी कि मैं कह सकता हूं कि टेन वाई प्लस जेड बराबर क्या होगा, सिक्स का मल्टीपल, यानी कि सिक्स एम के बराबर होगा। इतनी बात समझ गए आप। मुझे तो, तो क्या कह रहा है कि तो मूल पूर्णांक सदैव निम्न में से किसके द्वारा विभाज्य होगा। आप मुझे तो टेन वाई प्लस जेड बराबर अगर मैं सिक्स एम यहाँ पर रख देता हूँ, कोई दिक्कत, क्योंकि हमें कहा गया है कि लास्ट के जो दो अंक है ना वो छः का पूर्णांकीय गुणज है। आप मुझे बताओ ये लिखा कि हंड्रेड एक्स प्लस का सिक्स एम लिखा है, आपके सामने जो नंबर निकल कर आया वो हंड्रेड एक्स प्लस का सिक्स एम निकल कर आया। आपको यहाँ से मैं क्या कॉमन ले सकता हूँ, आपको दो ले सकते हो, दो कॉमन लोगे तो कितना आएगा पचास एक्स प्लस का थ्री एम आएगा। आप मुझे तो ऐसा नंबर जो दो का मल्टीपल है, दो का मल्टीपल हर बार मिलेगा ना, यहाँ एक्स और एम की वैल्यू कुछ भी रखोगे लेकिन नंबर जो होगा वो सदैव दो का मल्टीपल होगा, क्योंकि टू इंटू समथिंग लिखा है। इसका मतलब पूर्णांक सदैव निम्न में से किसके द्वारा विभाज्य होगा, सदैव की बात कर रहा है क्योंकि सदैव में यहाँ पर दो का मल्टीपल हंड्रेड परसेंट इंक्लूड होगा ही होगा। इसका मतलब option number C is the right answer, क्योंकि दो एक ऐसा नंबर है जो सदैव विभाज्य होगा। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर पच्चीस बहुत ही शानदार लगा होगा और इसका सोल्यूशन अगर आप एग्जाम में आएगा ना तो अब आप उसे आसानी से कर पाओगे। I hope दोस्तों आप, आपको आज के सवाल बहुत ही शानदार लगे होंगे। दोस्तों आज के जो सवाल है ना वो एग्जाम ओरिएंटेड है, ये सवाल एग्जाम में आ सकते हैं हंड्रेड परसेंट। दोस्तों अभी नंबर सिस्टम खत्म नहीं हुआ है, अभी और भी सवाल कराने को बाकी है। मेरा मकसद सिर्फ एक ही है कि नंबर सिस्टम से ए टू जेड सवाल आपके करवा दिए जाएं ताकि आपका एग्जाम में एक भी क्वेश्चन इससे बाहर ना जाए। I hope दोस्तों आपको आज की क्लास बहुत ही शानदार लगी होगी। अगर दोस्तों ये क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हाँ दोस्तों अगर आप नए हो तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।